गुड मॉर्निंग थर्ड क्लास बेटा मैंने आप लोगों को इंग्लिश ग्रामर में चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ाया था Conjunction Conjunction हमने पढ़ा था Conjunction एक ऐसा वर्ड होता है जो ज्वाइन करता है टू वर्ड्स को या टू ग्रुप ऑफ वर्ड्स को या टू सेंटेंसेस को, है ना? दो अलग अलग सेंटेंस या दो अलग अलग वर्ड को जब कोई ज्वाइन कर देता है, यानी कि मिला देता है, वो वर्ड जो कि उन दोनों सेंटेंसेस को मिलाता है, उस वर्ड को हम Conjunction कहते हैं। जैसे कि Ravi is playing Sonu is playing Ravi खेल रहा है, सोनू खेल रहा है, ठीक है? तो इन दोनों को ज्वाइन किया किसने? एंड ने। कैसे? Ravi and Sonu are playing Ravi और सोनू खेल रहे हैं। तो ये देखो दो अलग अलग सेंटेंस थे और इन दोनों सेंटेंस को हमने मिलाकर एक सेंटेंस बना दिया और क्या जोड़कर? एंड जोड़कर, है ना? एंड ज्वाइन करके। तो ये एंड क्या हो गया? ये Conjunction हो गया। उसी तरह बट भी क्या है? ये भी Conjunction है। Because क्या है? ये भी Conjunction है। और क्या है? ये भी Conjunction है। तो इस तरह मैंने आप लोगों को बहुत सारे Conjunction वर्ड पढ़ाए थे। एंड बट because else और ये सारे Conjunction हैं, ठीक है? तो ये हम लोग लाइव क्लास के टाइम पे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसके एक्सरसाइज पार्ट करवाऊंगी, ठीक है? ये देखिए, फर्स्ट है हमारा A pick out the conjunction in the following sentences. ये जो सेंटेंसेस हमें यहाँ पर गिवन हैं, इनमें से हमें बताना है कि Conjunction कौन सा यूज़ हुआ है इसमें, है ना? तो कैसे पहचानेंगे हम लोग? हम लोग देखेंगे कि दो वर्ड, दो सेंटेंस को या दो वर्ड को ज्वाइन करने वाला कौन सा वर्ड है, तो वो जो वर्ड होगा वो Conjunction होगा। जैसे फर्स्ट है Ram is clever but lazy boy. Ram clever है लेकिन वो लेजी बॉय है। तो इन दोनों बातों को हमने किससे जोड़ा? बट से जोड़ा। तो बट क्या है? Conjunction है, ठीक है। जो ऐसे वर्ड जो कि दो सेंटेंस को जोड़ते हैं उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम Conjunction कहते हैं। अब देखो ये दो अलग अलग सेंटेंस थे जिसको हमने किससे जोड़ा? बट से जोड़ा। तो बट क्या है? बट Conjunction है। सेकंड है she did not work hard so she failed. उसने हार्ड वर्क नहीं किया था इसलिए वो फेल हो गई। तो इसमें क्या है? सो Conjunction है। थर्ड है Rani, Rani sang and Mona played. Rani ने गाया और मो, मोना ने प्ले किया। तो इसमें एंड वर्ड क्या है? ये Conjunction है। आपको वैसे भी पता है कि एंड, बट, because, else और सो, इफ, ये सब क्या होते हैं? ये सब Conjunctions होते हैं। थर्ड सेंट फोर्थ सेंटेंस है you will pass if you work hard. तुम पास हो जाओगे अगर तुम हार्ड वर्क करोगे। तो इफ क्या है यहाँ पर? Conjunction है।
He was punished because he was late उसको पनिशमेंट मिला क्योंकि वो लेट था। तो क्योंकि, यानी कि because ये क्या है? ये Conjunction है यहाँ पर। सिक्स्थ है do not run fast lest you should fall तो यहाँ पर Conjunction क्या है? लेस्ट वर्ड है। सेवेंथ है Hari failed because he did not work hard तो यहाँ पर क्या है Conjunction because है। हरी फेल हो गया क्यों? क्योंकि उसने हार्डवर्क नहीं किया। तो ये because क्या है यहाँ पर? ये Conjunction है। इसने दो दो सेंटेंसेस को आपस में जोड़ा है। तो ये Conjunction है। एट्थ है I ran fast yet lost the race मैं बहुत तेज भागा, फिर भी मैं रेस हार गया। तो इसमें येट क्या है? येट Conjunction है। नाइन्थ है the sun is hot whereas the moon is cold जो सूरज होता है वो गर्म होता है और जो चाँद होता है वो ठंडा होता है। तो इन दोनों वर्ड को, इन दोनों सेंटेंस को किसने जोड़ा? वेयर एज ने जोड़ा। तो वेयर एज यहाँ पर क्या है? Conjunction है। टेंथ है you are my friend so I will help you तुम मेरे दोस्त हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करूँगा। तो सो क्या है? सो इसमें Conjunction है। नेक्स्ट है filling the blanks with suitable conjunctions इसमें आपसे फर्स्ट पूछा गया है कि देखो ये आपको ऑप्शंस गिवन है है ना? ये सारे जो ऑप्शन गिवन है ना, ये सारे Conjunction है। आपको क्या करना है? आपको इन इन ब्लैंक्स में फिल करना है Conjunction को। तो फर्स्ट हमें गिवन था my umbrella is black dash your umbrella is red मेरा अम्ब्रेला ब्लैक है और तुम्हारा अम्ब्रेला रेड है है ना? तो मेरा अम्ब्रेला ब्लैक है जबकि तुम्हारा अम्ब्रेला रेड है। तो यहाँ पर ये जो हमने वेयर एस लगाया है, ये क्या है? ये Conjunction है। I ran fast though I miss the train मैं बहुत तेज़ भागा, फिर भी मैं ट्रेन को मिस कर गया, है ना? ट्रेन जा चुकी थी। तो इसमें क्या आएगा? दो। थर्ड है is this story true और फॉल्स क्या ये स्टोरी ट्रू है या फिर फॉल्स है? तो हमने यहाँ लगाया और, या फिर की जगह इंग्लिश में क्या लगाया हमने? और। तो और क्या है? Conjunction है। He is clever but lazy man वो क्लेवर है लेकिन लेजी लेजी है। She could not go to school because she was she was ill वो स्कूल नहीं जा सकी क्योंकि वो बीमार थी। Run fast else you will lose the race तेज भागो वरना तुम रेस को हार जाओगे। तो इसमें एल्स हमने Conjunction लगाया। Catch me if you can मुझे कैच करो अगर तुम कर सकते हो। तो इसमें इफ़ लगाया हमने। Make hay while the sun shines तो हे बना लो इससे पहले कि सूरज की रोशनी तेज़ हो जाए या सन शाइन करने लग जाए। तो while bread and butter is my breakfast bread और बटर मेरा ब्रेकफास्ट है तो ब्रेड और बटर तो और के लिए हमने इंग्लिश में क्या लगाया? एंड एंड क्या है? Conjunction है। टेंथ है dash I was young I enjoyed riding जब मैं यंग था, यानी कि जब मैं जवान था या छोटा था, तब मुझे राइडिंग बहुत पसंद थी। तो हमने यहाँ पर क्या लगाया? वेन ये क्या है? Conjunction है। ठीक है? तो सेंटेंस अगर आपको ठीक से पढ़ने में आ जाएगा, आप समझोगे अगर सेंटेंस की मीनिंग तो फिर आप आराम से कंजक्शंस यूज़ कर सकते हैं।
अब देखिए join together the following pairs of sentences using the given conjunction. अब देखो यहाँ पर हमें Conjunction ब्रैकेट में गिवन है, ये जो ब्लू कलर में है ना ब्रैकेट में, ये हमें गिवन है। बस हमें क्या करना है, हमें इन दो सेंटेंसेस को इस तरह Conjunction से ज्वाइन करना है कि वो सेंटेंस का कोई मीनिंग निकले और वो सही सेंटेंस बने। तो देखो फर्स्ट है I shall sit still, I shall listen to her song. मुझे स्टिल मतलब सही तरीके से इकट्ठे होके एक जगह बैठना चाहिए और मुझे सॉन्ग सुनना चाहिए। तो इस, इस सेंटेंस को हमें किससे ज्वाइन करना है, ये दो अलग-अलग सेंटेंस है और हमें किससे ज्वाइन करना है, एंड से ज्वाइन करना है। तो हमने किया I shall sit still and listen, listen to her song. तो ये हमने एंड से इन दोनों सेंटेंस को ज्वाइन कर दिया, यानी कि एंड क्या बना, एंड Conjunction बन गया। सेकेंड है he is poor he is honest. वो गरीब है लेकिन ऑनेस्ट है। तो हमने लिखा though he is poor he is honest. देखो हमें दो Conjunction लगाना था तो हमने, हमने Conjunction लगाया और इन दोनों सेंटेंस को ज्वाइन कर दिया। थर्ड है Mohan helps his friend, Sohan helps his friend. तो मोहन अपने दोस्त की मदद करता है, सोहन भी अपने दोस्त की मदद करता है। तो हमने इसको और Conjunction से जोड़ के क्या बना दिया, मोहन और Sohan helps his friend. Mohan या सोहन अपने दोस्त की मदद करता है। फोर्थ है I honour her she is a brave woman. मैं उसके, उसको ऑनर करता हूँ, उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि वो एक ब्रेव वुमेन है। तो हमने इसको because से जोड़ दिया, I honour her because she is a brave woman. Fifth है they are active they are selfish. तो इसको हमने बट Conjunction से जोड़ के लिखा, they are active but selfish. Sixth है work hard you will not pass. तो इसको हमने कैसे सेंटेंस बनाया, वर्क हार्ड और you will not pass. इसमें हमने और Conjunction ज्वाइन किया। सेवेंथ है the boy is thin his brother is fat. तो इसको हमने कैसे किया, the boy is thin but his brother is fat. इसमें हमने बट Conjunction ज्वाइन करके और इन दोनों सेंटेंस को सिंगल सेंटेंस बना दिया। एट्थ है we waited the train arrived. तो हमने इसको कैसे किया, we waited till the train arrived. Next है Sita is tall Geeta is short. तो इसको हमने किससे जोड़ा, वेयर एज से जोड़ा। Sita is tall whereas Geeta is short. Work hard else you may fail. तो work hard else you may fail. Eleventh है he is ill he will not go to school. और हमें कौन सा Conjunction ऐड करना है, देयरफॉर। तो हमने लिखा he is ill therefore he will not go to school. Twelfth है he was punished he was late. और हमें Conjunction ज्वाइन करना है because. तो हमने लिखा he was punished because, because he was late. तो ये हमारे कंजंक्शंस पूरे हो गए, चैप्टर नंबर 12 हमारा कंप्लीट हो गया है। इन केस इस चैप्टर से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए आप लोग ये exercise A B C and D complete कर लीजिएगा अपने बुक में और नोटबुक में। A B and C, exercise A B and C आप अपने बुक में कंप्लीट कर लेना। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे पूछ लेना। मिलेंगे हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.